नमस्कार तो आज हम बात करने वाले हैं वर्ल्ड कप क्वालिफिकेशन की क्योंकि हमारी जो safe country's के अधर वो भी जो main qualifying round वर्ल्ड कप का उसके लिए पहुच चुकी है और उसके उपर हम चर्चा करने वाले कि कौन सी हमारी other safe countries भी और हमारी बात भी करेंगे कि कैसे ग्रूप में है कितनी टफ वहाँ पर टीम सुनके अगेंस्ट में है और कितनी possibilities भी है या एक performance की उमीद कैसी है इसके उपर हम थोड़ी सी चर्चा करते है तो क्योंकि देखिए safe की बात इसलिए क्योंकि अभी हम safe में ही है अभी safe छोड़ा नहीं है कई लोग चाहते हैं safe छोड़े जोगी मुश्किल है छोड़ेंगे तो नहीं other जगे invitation भी खेल सकते तो safe में है तो safe अगर improve करेगा तो कहीं न कहीं countries का योगदान उसमें होगा चाहाब कोई भी country हो अगर हम अच्छा करेंगे तो safe जो है उपपर उठेगा जैसे other regions उठे हुए है तो उसी के लिए हम बात करते हैं other countries कैसा perform कर सकती है या क्या उमीदे नजर आती है तो भारत के लावा बांगलादेश, पाकिस्तान और नेपाल ये भी जो है qualification round खेलने वाली है और देखते हैं कि कौन सी टीम कितना अच्छा कर पाती है तो चेलिए सबसे पहले हम बात करते है पाकिस्तान फुटबॉल टीम की तो पाकिस्तान फुटबॉल टीम है ग्रूप G में और पाकिस्तान की साथ है साओधी अरेबिया, जॉर्डन और ताजिकिस्तान तो अभी आपने आपर जब साओधी अरेबिया का नाम सुनाओगा तो कहीं न कीशुब ने बोलाओ अरे साओधी अरेबिया तो बहुत अची टीम है यस बहुत अची टीम है बट अभी उनका कुछ पर्फोर्मेंस जो है वो अच्छे नहीं चल रहे है लेकिन फिर भी हाँ पाकिस्तान जिसी टीम के अगेंस तो उनको एक बहुत अच्छी टीम माना जा सकता है क्योंकि पाकिस्तान थोड़ी सी एक न्यू टीम है क्योंकि आपको पता है कि उनके पास पुरे फॉरेन की प्लेयर्स है foreign origin वाले उनके तो उनके टीम को भी combine होने में combination और chemistry build-up करने में थोड़ा सा वक्त लगेगा तो इसलिए भी सौधियरी भी उनके एगंस थोड़ी सी tough team है दूसरे नंबर में हम बात करते है Jordan team की तो देखे Jordan team भी उनके एगंस बोलेंगे तो एक tough team है ताजिकिस्तान भी tough team है तो तीनों एडिमन के एगंस बहुत tough है लेकिन अभी पाकिस्तान को आप बहुत ज्यादा हलके में इसलिए नहीं ले सकते हैं क्योंकि अगर वो अच्छी preparation के साथ जाते हैं तो उनके पास पूरे foreign league वाले players है तो जो की एक अच्छा gameplay या थोड़ा अच्छा football खेल सकते हैं और even अगर वो point lose ना करने के लिए भी सोचे कि अगर वो एक point भी secure करने की अगर सोचे तो वो कर सकते हैं तो इसलिए पाकिस्तान से भी उम्मीदे कर सकते हैं उनके fans जो भी है कि at least कुछ positive उनको है ना इस world cup qualification round से देखने को मिल सकता है मैं यह नहीं कह रहा हूं कि they will qualify मतलब next round के लिए because it's tough क्योंकि उनके ग्रुप में ताजिकिस्तान जैसी अच्छी टीम है और अभी ताजिकिस्तान बहुत अच्छा कर रही है जैसे आपने देखा रिसेंट अभी COT नहीं बोल सकता मतलब कि आगे के round के लिए qualify करेगी या नहीं because यहाँ पर थोड़ा सा tough है उनके लिए उसका बाद हम बात करते हैं दूसरी टीम नेपाल की तो नेपाल है ग्रुप H में और उनके साथ है UAE बहरीन और यमन तो नेपाल टीम ने लाउस को हराया था फर्स्ट राउंड में और उसके बाद वो अभी वर्ल्ड कप का जो में क्वालिफिकेशन राउंड उस में पहुंची है तो अभी नेपाल के लिए भी ग्रुप तो tough है थाइलेंड भी बहुत अच्छा कर रही है तो और कुवेत लेपनान भी बहुत अच्छी टीम है तो इन कंट्रीस को बीट किया है तो UAE काफी अच्छा फुटबॉल अभी खेल रही है और आप देख सकते हैं नेपाल के अगेंस तो बहुत एक वन साइड़ेट एक गेम पल है तो इस येर के स्टार्टिंग में UAE कतर ऐसी अच्छे टीम्स को उनोंने बीट भी किया था तो बहरीन को भी हलके में नहीं ले सकते हैं और नेपाल के लिए तो बहुत ये एक टफ ग्रूप है अभी भी फिर उसके बाद अगली टीम है यमन तो थीकि यमन भी पहला जो ह है यह में राउंड में क्वालिफा किया है तो यमन एक ऐसी टीम हम बोल सकते है जिसके अगेंस नेपाल जो है एक पॉजिटिव रिजल्ट का सोच सकता है कि हां हम इनके अगेंस एट लिस्ट या तो होम में मैच विन कर ले यह ना या ड्रॉ कर ले कुछ भी या मतलब एक एक अच्छे रिज़र्ट की होब कर सकते है यमन के अगेंस और यही उनके ग्रूप में एक ऐसी टीम है यमन जिसके अगेंस लो कुछ अच्छा करके अधर टीम जो अपॉनेंट है उनके अगेंस थोड़ा सा भी कुछ है ना पॉ apprehनेंट अगर लूज करने से थोड़ाड़ कि आगे एक राउंड में जाएगी है नहीं तो थोड़ा सा टफ है इसका अब बात करते हैं बंगलादेस फुटबॉल टीम की जो की है ग्रूप आई में और इनके साहथ है भाई ऑस्ट्रेलिया पलिस्तिन और लेबनॉन तो बंगलादेस तो ऐसे ग्रूप में आगी जहां प और होप बहुत जादा काम है बंगलादेस के लिए क्लियरली बोलूँगा मैं क्लियरली बिकॉस जो ऑपोनेंट्स उनके अगेंस्ट है दे आर वेरी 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 गुड और देखिए ऑस्ट्रिलिया ऑस्ट्रिया तो मतला भाई सीधे वर्ल्ड का पाली टीम है तो वन साइ तो वो एक ऐसी टीम है जो ऑस्ट्रिलिया जीसी टीम को थोड़ा सा कॉम्पेटिशन दे सकते है अधरवाईज इनके ग्रूप में तो भाई मतलब बांगलादेस के लिए इतना टफ है क्योंकि पलिस्तीन भी बहुत टफ टीम है लेबनोन आपने देखा लेबनोन के अगें तो इस ग्रूप में बांगलादेस के चांसे बहुत कम नजर आते हैं बस वो ही है कि अगर लेबनोन जेसी टीम के अगेंस और या पलिस्तीन अगर अच्छे तर प्रप्रेशन न कर पाए तो इनके अगेंस अगर होम में कुछ पॉजिटिव रिजर्ट निकल जाए तो ही सकता क्या हूँ क्यों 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 कुवेत के अगेंस जब सेयफ कप में बांगलादेस ने खेला ता तो 90 मिनट के मैच में रोने गेम को ड्रॉप पर रोक लिया था फिर एक्सर टाइम में वो लोग हा रहे थे 1-0 से तो कॵेत जैसी कंट्री इतनी टफ कंट्री के 90 मिनट में तो भाई वो लेबनोन पलिस्तीन के अगेंस भी कर सकते हैं तो बंगलादेस की यही एक होप बोल सकते हैं कि इन टीम्स के अगेंस थोड़ा at least home में at least अगर positive result निकाल पाएं तो उनकी कुछ probability बन सकती हैं उसके बाद हम last में बात करते हैं हमारी भारती football team की तो हम ह ग्रूप A में और हमारे साथ आपको पता ही हमारे साथ है Qatar, Kuwait और Afghanistan तो देखिए हमारे ग्रूप के अगर आप बात करें तो इंडिया ने Qatar के अगेंस पहले खिला हुआ है Kuwait के अगेंस भी खिला हुआ अफगानिस्तान के अगेंस भी खिला हुआ है तो सबसे ची बात ही है कि हमने तीनों कांट्रिस के अगेंस खिला हुआ है अब देखिए इसमें सबसे में बात होई है कि होम में हमको एक भी मैच मैं सीधे बोल रहा हूँ होम में एक भी मैच हमको lose नहीं करना है सब में एधर draw या win यही होम में तो हमारा set है यह तो हमको सोच की चलना है अवे में आप बोल सकते कि Qatar के अगेंस कुछ हो जाए Kuwait के अगेंस में हमको अवे में पॉइंट लूज नी करना है चाह कुछ हो जाए और अफगानिस्तान के अगेंस हमको अवे और होम दोनों में पॉइंट चाहिए तो अगर ऐसा कुछ result हम निकाल पाए जो कि हम कर सकते है जैसा gameplay हम कर रहे है हम कर सकते है बस वह यह कि हम जो गलतिया करते हैं कुछ mistakes या player को नहीं खिलाना और जो first half में अलग gameplay second half में अलग gameplay इसमें थोड़ा सा consistency हमने दिखा दी right choice players का जो selection होता है playing के लिए right selection अगर हो गया यह सब चीज़े सही हो गई तो भाई हम कर सकते हैं बिल्कुल ऐसा नहीं कि हमने मली से कैसा खिला था first half में कैसा खिला यह कैसा खिला है अगर हम उन चीज़ों को भूले थोड़ा सा अच्छे से जाएं यह positive mindset के साथ जाएं थोड़ी से अच्छे तैयारी के साथ जाएं हम लोग निकाल सकते हैं third round का तो बिल्कुल सोच सकते हैं मैं तो सोच रहा हूँ और यह कोई ऐसा नहीं कि ऑप्टमिस्टिक है यह बिल्कुल honest आप भी अगर देखें क्लियरली कि क्या इंडिया कर सकती है अगर अच्छे से करें ऐसा नहीं कि हाँ ऐसा ओर confidence में अगर सोच के जाएंगे तो भाई बहुत बुरे पिलाएंगे लेकिन अगर अच्छा confidence preparation और अच्छे selections जाएंगे हो सकता है हमारा third round तो बनता है तो ये कुछ situation बनती है और I hope कि other safe countries भी बहुत अच्छा करें वर्ल्ड को qualification round में क्योंकि ये पूरे safe region के लिए motivation होती है अगर हमारी कोई एक country भी अच्छी करेगी तो other के लिए खरहेगा lift करने के लिए और वो अच्छा करने हम भी उपर करने तो ये अच्छी बात है तो आप के समझते हैं आप किस country से हैं अगर दूसरी safe country से अगर आप होंगे देख रहे होंगे वीडियो तो आपकी country के लिए आपका क्या thought चल रहा है आप वो comment मिलेके बताईगा भारती football fan है तो आप हमारी country जो है इसके साब से बताएगे आपकी क्या सूच है कि कहां तक हम जा सकते हैं क्या कर सकते हैं तो जो भी आपको लगता है आप जरूर comment मिलेके बताईगा और इसी तरह भारती football को support करते रहे हैं बहुत दोर शुक्रिया वीडियो देखने के लिए जय हिन जय भारत